आज हमारा 4th lecture है, chapter no. 5, the fundamental rate of life का. तो हम क्या अगर रहे रहे हैं? नास lecture में हमने definitions discuss की हैं, कौन कोई सी हमने नास lecture में 4 definitions discuss की हैं? first is ATP, दूसरी कौन सी थी? amino acids, CCD, bacteria, और चोप की थी, centrum. चीक है? दुबारे से recall कर लेते हैं, ATP क्या है? अदिनसाइन ट्राइफोस्पेट, इसे बोलते हैं, energy currency of the cell. amino acids, इसे क्या बोलते हैं? building blocks of protein. क्यों बोलते हैं, building blocks of protein? क्यों फिए आपकस में चूढ़के क्या बनाते हैं? proteins बनाते हैं. और amino acids में क्या होते हैं? low groups होते हैं या निके low groups से मिलके amino acids बने हैं. कौन हों से तों groups हैं? पहला है amino group that is NH3 और दूसरा क्या है? carboxy group that is COOH. ठीक है? तिर हमने बड़ाता bacteria के बारे में क्या है? यह? माइक्रोस्कॉपिक है. साइज में या निके हमें इसे बाठ गिना माइक्रोस्कोप के नहीं देख सकते हैं. दूसरा कार यह prokaryotic है nature में. इस तो मतलब क्या होता? प्रोकaryotic का. कोई proper nucleus में यह bacteria के पास. और तीसरा ग्यादा यह है simpler forms है. simpler forms है. कोई complexity में नहीं है cell के अंदर और जो cell organ leads होती है. जो cell के अंदर organ leads होती है, जो help करती है, cell को function perform करने में हो क्या होती है? cell organ leads are absent in bacteria. ठीक है? फिर फूर्ट था हमके पड़ाबा सेंट्रों में है. यह क्या है? एक constricted area है. किस के अंदर? ग्रोमोसोम के अंदर. और ग्रोमोसोम क्या करते हैं? जीन ट्रांसपर करते हैं, जन्टिक इन्परमेशन को ट्रांसपर करते हैं. तो जो आज का हमारे topic है, वह हम next 4 definition और पढ़ेंगे आज की. chlorophyll, cytoplasm, DNA और endocytosis के बारे में. ठीक है? तो अब हम start करते हैं, आज की my definitions. सबसे 5 definition है chlorophyll. Chlorophyll के बारे में सभी ने सुना होगा, यह plant cells के अंदर होती है, और animal cells में chlorophyll absent होती है. यहांके बहुत रेयर है animals, जिनके अंदर चाजी है chlorophyll present होती है. लेको क्या है chlorophyll? अब हमने aughtotrox अब हमने aughtotrox वर यह कीक हा, और अब रौोच क्या होती है, सब्सक्राइब करें, autotropes, the organisms which can prepare their own food, ठीक है, autotropes वो organisms हैं जो अपना खाना कुछ से प्रिपेर कर सकते हैं तो chlorophyll के आदर है, एक green color का pigment है, जो किसके अंदर होता है, autotropes के अंदर होता है, या आपको बढ़ाने के लिए कि प्लांट में होता है, ठीक है, ये को क्या है autotropes, वो organisms चोपना खाना को प्रिपेर कर लेते हैं, और अभी के लिए हम आपको बढ़ाने के लिए क्या होता है, किसके अंदर chlorophyll होता है, green color का pigment होता है, किसके अंदर present होता है chlorophyll, chloroplast के अंदर होता है, ठीक है, और क्या करता है ये, chlorophyll help करता है, it helps the plant in the process of photosynthesis. क्या करता है, क्या करता है, chlorophyll, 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 chlorophyll के लिए present होता है, chlorophyll, chlorophyll, chlorophyll के लिए present होता है, chlorophyll, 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 chlorophyll तो देखो, तो देखो, it helps the plant in the process of photosynthesis by absorbing the sunlight, ठीक है, क्या करेगा chlorophyll, absorb करेगा sunlight हो, उससे क्या होगा फिर, photosynthesis होगा, sunlight की presence में, क्या हुआ, sunlight की presence में, chlorophyll ने sunlight के absorb कर रहा, carbon dioxide, water के साथ क्या बन गया, photosynthesis का पुरसेश होगा, और क्या प्रिपेर होगा, food प्रिपेर होगा, ठीक है, chlorophyll ने अपना काम कर दिया, क्या काम किया, उससे किया, absorb की sunlight को, ताकि plant क्या कर सके, photosynthesis कर सके, repeat करें, chlorophyll क्या है, green color का pigment होता है, जो autodrops के अंदर होता है, और autodrops क्या होते हैं, वो organisms, जो अपना काना, food प्रिपेर करते हैं, अब है दूसरा point, दूसरी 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 जो है, cytoplasm, क्या है cytoplasm? It is the living material present inside the cell, except from nucleus, क्या है cytoplasm? Living material है, जो कहां present होता है, cell के अंदर present होता है, except the nucleus मतलब nucleus के अंदर जो material है, उसे count नहीं करते, देखो, for example, अगर ये एक cell है, ये nucleus है, तो जो living material, cell के अंदर है, लेकिन nucleus के अंदर नहीं है, nucleus के अंदर नहीं है, उसे क्या बोलते है? cytoplasm, ठीक है? और जो nucleus के अंदर होता है, उसे क्या बोलते है? नुकलियो, प्राजम, यार देखो, cytoplasm, एक अंदर नहीं है, उसे बोलते है, cytoplasm, और सारी cell organelles कहां present होती है? cytoplasm के अंदर होती है, सारी functioning कौन करता है? cell organelles की? cell organelles किसके अंदर functioning करती है? सारी cytoplasm के अंदर करती है, देखो, और फिरसे repeat कर रही हूं, cytoplasm एक अंदर नहीं होती है, जो cell के अंदर प्रेजिट होता है, वेल्कित, यूपियस के अंदर प्रेजिट नहीं होता, ठीक है? जितनी भी cell organelles हैं, वो cytoplasm के अंदर प्रेजिट होती है, और वहीं पे क्या करती है, आपने सारे functions, perform करती है, ठीक है? यूपियस के अंदर प्रेजिट के अंदर प्रेजिट होती है, अब हम चल्गे है, थर्ड प्रेजिट की तरफ जो है, DNA, DNA के बारे में सबीने सुना होगा, DNA is the genetic material, क्या प्रफोर्म होती है DNA की? DNA की क्युर्फोर्म है? Deoxyribobucleic Acid क्या प्रफोर्म है DNA की Deoxyribobucleic Acid यह एक ताइप का Nucleic Acid है जिसके अंदर क्या होती है? Oxygen absent होती है ठीक है, इसले लेकर बोलते है, Deoxyribonucleic Acid, विकों इस Nucleic Acid के अंदर, Oxygen absent होती है, किसके अंदर से, from its ribose sugar. Deoxyribonucleic Acid, ऐसा Nucleic Acid है, जिसके अंदर राइबो लिखा रहा है, ribose, उसकी राइबोस, शुगर के लिए बढ़ उसकी आगया है, एक शुगर होती है, इसका राइबोस, और फिराइबोस क्या है, Deoxyribonucleic Acid, दी मतलब Deletion, यानिकि delete होना किसी चीज़ का, या फिर absent होना, ठीक है, Deoxy, Oxygonucleic Acid क्या जाता है, Oxygen के लिए, ठीक है, तो मतलब क्या है, इस Ribos Sugar के अंदर, जो word है, Ribos, इस Ribos Sugar के अंदर क्या नहीं है, क्या absent है, Oxygen absent है, इसके DNA को बोलते है, Deoxyribonucleic Acid, क्योंकि इस Nucleic Acid के अंदर, जो Ribos Sugar है, उस Ribos Sugar के अंदर, Oxygen present नहीं है, चीक है, अब दूसरा point क्या है, DNA के बारे में, क्यांकि है, इस GENETIC MATERIE, GENETIC MATERIE, जिन लिम्स ने के थे कि अगया बिकाज में लिम्सक्राय के लिविग अगया है बॉकाज जो जो गयोरिटी है जिर्मी तेमि जरनी के है पिल्मसक्राय की उन्में किया है निया अविसे जनितिक मतेल क्यों वोलते हैं? Because it transfers the genetic information from one cell to another in genetic code. देखो, क्यों बोला है the genetic code genetic material? क्योंकि यह क्या करता है? Transfer कर रहा है genetic information को एक cell से दूसरी cell में. यहां भी यह कह सकते है from one generation to another. पहली generation से दूसरी generation को क्या कर रहा है? यह transfer कर रहा है genetic information. Genetic information में क्या गया? हमारे characters. ठीक है? कहते हैं ना कभी आपको क्या आपके face characters आपकी mother or father से मिलते हैं. यह क्या है? Genetic information है. जो किस form में जाती है? Genetic code की form में जाती है. एक three word code होता है. Three letter code होता है. जिसे हम बोलते है genetic code. जिसके अंदर क्या होती है? Information transfer होती है. One organism से उसकी next generation के अंदर. अब है हमारा last. जिसे definition जो होती है? Four definition. Four definition कांस है हमारी? Endocytosis. क्या होती है endocytosis की definition? It is the intake of food either in the form of liquid or solid by the cell. क्या है endocytosis? As the process, जिसके अंदर जो cell has food intake कर रहा है, चाहे salt form में, चाहे liquid form में. यह further two types में divided है, जो हम अपने next lecture में पढ़ेंगे. आज हमने सिरफ यह 4 definition पढ़ी है, chlorophyll, cytoplasm, DNA और फिर endocytosis और endocytosis की definition हम next lecture में continue करेंगे.